How is the Josh? How is the Josh?
इस साल Goa विधानसभा में बजट पेश करते हुए Manohar Parrikar ने कहा था, अंतिम सांस तक ईमानदारी, निष्ठा और समर्पण के साथ Goa की सेवा करूंगा। जोश है और बहुत ऊंचा है और मैं पूरी तरह से होश में हूं। ये बातें सिर्फ कहने भर की नहीं थी, ये बातें और ये अंदाज उनका पूरे राजनीतिक कार्यकाल में देखने को मिला।
Present circumstances have prevented me from delivering a detailed budget speech, but there is a Josh that too high, that is too high, very high, and I am in hosh, fully in hosh.
Manohar Parrikar का ये जोशीला अंदाज, आखिरी सांस तक देश के लिए काम करने की निष्ठा सभी को हमेशा याद रहेगी। भारत की राजनीति में कुछ गिने चुने ऐसे राजनेता मौजूद हैं जिनकी छवि एकदम साफ है और इन्हीं साफ छवि वाले नेताओं में से एक थे Manohar Parrikar. भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता, देश के पूर्व रक्षा मंत्री और Goa के मुख्यमंत्री Manohar Parrikar का सत्रह मार्च को शाम में निधन हो गया। तिरसठ साल के पर्रिकर लंबे समय से पैनक्रियाटिक कैंसर से जूझ रहे थे और गृह राज्य Goa में ही उन्होंने आखिरी सांसें ली। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद, प्रधानमंत्री Narendra Modi समेत अलग अलग राजनीतिक दलों के नेताओं ने पर्रिकर के निधन पर गहरा दुख जताया। पर्रिकर के व्यक्तित्व का हर कोई मुरीद था, जिसकी वजह थी उनकी सादगी। आइए बताते हैं उनके ऐसे ही कुछ दिलचस्प किस्से। सबसे बड़ी और खास बात ये थी कि पर्रिकर का पूरा राजनीतिक जीवन बेदाग छवि और ईमानदार नेता का रहा है। Goa के सीएम होने के बावजूद कई साल तक उन्होंने सीएम हाउस का इस्तेमाल नहीं किया था। Goa के सीएम रहते हुए पर्रिकर कई बार विधानसभा जाते समय सरकारी गाड़ी को छोड़कर स्कूटर का इस्तेमाल करते थे। इसके साथ ही वो बिना सुरक्षा के किसी भी टी स्टॉल पर खड़े होकर चाय पीते थे और लोगों से बातचीत करते थे। उनका कहना था कि चाय के स्टॉल पर खड़े होकर बात करने से देश दुनिया के बारे में सबसे ज्यादा पता चलता है। Manohar Parrikar बेहद सादे व्यक्ति थे। ये बात उनके कपड़े देखकर ही पता चलती थी। वो आमतौर पर शर्ट पैंट में नजर आते थे। जब तक किसी बड़ी ऑफिशियल मीटिंग में न जाना हो, वो साधारण कपड़े ही पहना करते थे। उस समय लोग उनकी सादगी को देखकर दंग रह जाते थे। पर्रिकर फ्लाइट में हमेशा ही इकोनॉमिक क्लास में ट्रेवल करते थे। वो मोबाइल और टेलीफोन के बिल का भुगतान भी अपनी जेब से ही किया करते थे। उन्हें पब्लिक ट्रांसपोर्ट का बेझिझक इस्तेमाल करते हुए अक्सर देखा जाता था। ये उनकी सादगी ही थी कि बीजेपी के साथ ही दूसरे दलों के नेता भी उन्हें बेहद पसंद करते थे।
Manohar Parrikar का देहांत हुआ है, उससे हमको बहुत दुख है। वो किसी भी पार्टी में रहने दो, वो एक अच्छे व्यक्ति थे।
Manohar Parrikar का जन्म Goa में मापुसा में गोपाल कृष्णा और राधाबाई के घर हुआ था। इनका पूरा नाम मनोहर गोपाल कृष्णा प्रभु पर्रिकर था। पर्रिकर अपने स्कूल के दिनों से ही राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ में शामिल हो गए थे। वहीं स्कूल से पास होने के बाद उन्होंने अपनी इंजीनियरिंग की पढ़ाई शुरू की थी, वो भी आई I T से। लेकिन बहुत ही जल्द उन्हें ये समझ आ गया था कि वो मशीनों के बीच उलझने के बजाय सामाजिक क्षेत्र में काम करने के लिए ही बने हैं। वहीं अपनी ये पढ़ाई पूरी करने के बाद एक बार फिर उन्होंने आर एस एस को अपनी सेवा देना शुरू कर दिया और फिर शुरू हो गया उनका राजनीतिक सफर। पर्रिकर की चुनावी राजनीति की शुरुआत साल उन्नीस सौ चौरानवे में हुई, जब बी जे पी के टिकट पर वो पणजी से विधायक चुने गए। वो जून से नवंबर उन्नीस सौ निन्यानवे के बीच Goa विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष रहे थे। पहली बार वो चौबीस अक्टूबर दो हज़ार को Goa के मुख्यमंत्री बने, लेकिन उनका ये कार्यकाल सत्ताईस फरवरी दो हज़ार दो तक ही रहा। पाँच जून दो हज़ार दो को वो दोबारा चुने गए और एक बार फिर मुख्यमंत्री बने। साल दो हज़ार सात के विधानसभा चुनाव में उनके नेतृत्व में बी जे पी को हार का सामना करना पड़ा, लेकिन दो हज़ार बारह के चुनाव में पर्रिकर के नेतृत्व में बी जे पी ने ऐतिहासिक सफलता हासिल की। उन्हें चालीस में से इक्कीस सीटों पर जीत मिली थी। वो तीसरी बार Goa के मुख्यमंत्री बने। वहीं साल दो हज़ार चौदह में हुए लोकसभा चुनाव में बी जे पी को जीत मिली और पार्टी केंद्र में अपनी सरकार बनाने में कामयाब हुई। वहीं जब देश के रक्षा मंत्री को चुनने की बारी आई तो बी जे पी की पहली पसंद पर्रिकर ही बने। फिर बात आई साल दो हज़ार सत्रह की। दो हज़ार सत्रह तक वो मुख्यमंत्री के पद पर रहे। वहीं Goa में दो हज़ार सत्रह में विधानसभा चुनाव हुए। इस दौरान पर्रिकर केंद्रीय मंत्रिमंडल में शामिल थे। विधानसभा चुनाव में बी जे पी को बहुमत नहीं मिला था। congress राज्य की सबसे बड़ी पार्टी थी। पर्रिकर को पार्टी को दोबारा सत्ता में लाने के लिए केंद्र की राजनीति से राज्य की राजनीति में लौटना पड़ा। वो चालीस विधानसभा सीटों वाले राज्य में सिर्फ चौदह सीटों के साथ बी जे पी को सत्ता में पहुंचाने में कामयाब हुए और फिर से यानी चौथी बार Goa के मुख्यमंत्री बने। पर्रिकर की सेहत साल दो हज़ार अठारह से खराब रहने लगी। पिछले साल फरवरी में उन्हें मुंबई के लीलावती अस्पताल में भर्ती कराया गया था, जहां पैनक्रियाटिक बीमारी का पता चला। सार्वजनिक जीवन के लिए समर्पण की मिसाल थे Manohar Parrikar. बीमारी के बावजूद उन्होंने ढाई महीने बाद इस साल दो जनवरी में अचानक मुख्यमंत्री दफ्तर पहुंचकर सबको हैरान कर दिया था। वो ठीक से चल नहीं पा रहे थे, नाक में नली लगी थी, लेकिन लोगों के लिए काम करने का उनका जज्बा कम नहीं हुआ था।
वो मंडोवी नदी पर बने तीसरे पुल के उद्घाटन समारोह में भी केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी के साथ मौजूद रहे थे। यही नहीं, तीस जनवरी को उन्होंने राज्य का बजट भी पेश किया था।